नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं uttar pradesh की खबरों से। लखनऊ भाजपा कार्यालय में बूथ समीक्षा की बैठक की गई। इस बैठक में गोरखपुर सांसद रवि किशन भी मौजूद रहे और इस दौरान उन्होंने यूपी बिहार के युवाओं से अपील की कि सरकारी संपत्तियों को नुकसान न पहुंचाएं।
हम सांसद रवि किशन गोरखपुर हाथ जोड़ के जितना भी हमारे बिहार का लइका बाड़न, uttar pradesh का लइका बाड़न, ये कृपया बहकावे में मत अइहा। हम गरीब गरीबी से अइले, ये हमारे जीवन कुल मालूम बाटे। हाथ जोड़ के निवेदन बा, विरोधी पक्ष के लोगन के बहकावे में मत अइहा, के जान ला कि का बा। हमरे लड़की एकरा में जाए तैयार बाड़े, उस एन सी सी कैडेट की हैं, तो उसको जान लीजिए कि है क्या। ये सिंगापुर में भी लागू है, इसराइल में भी है, अन कई विदेश की कई कंट्रीज में लागू है।
लखनऊ में एक जालसाजी का मामला सामने आया है, जहां एल डी ए द्वारा अधिकृत जमीन को चार जालसाजों ने जाली दस्तावेज बनाकर संपत्ति को बेच दिया और घटना की जानकारी मिलने पर एल डी ए वी सी द्वारा सभी चार जालसाजों के खिलाफ गोमती नगर थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। वहीं इस मामले पर वी सी अक्षय त्रिपाठी का कहना आपको सुनाते हैं।
निकल के आया है, उसमें यह है कि एल डी ए के द्वारा जो रजिस्ट्री की गई या उसका कोई रेफरेंस ना देके बाहरी बाहर थर्ड और फोर्थ पर्सन के बीच में एक ट्रांजैक्शन हुआ, जिसमें उनके पास कैसे प्रॉपर्टी आई उसका उन्होंने एक रेफरेंस नंबर लिखा हुआ था जो कि कहीं एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये चीज़ें संज्ञान में आई कि बाहरी बाहर ये एक तरह से रजिस्ट्री हो गई, तो उसमें एफ आई आर दर्ज कराई गई है और आगे इस तरह की चीज़ें ना हो तो रजिस्ट्री ऑफिस से भी अनुरोध किया गया है कि एक संयुक्त मीटिंग उसमें हम लोग कर लें।
लखनऊ के गोमती नगर थाने में एक बार फिर से एफ आई आर दर्ज की गई है। एल डी ए के भूखंड को फर्जी रजिस्ट्री कराकर बेच दिया गया है। हमने L D A V C Akshay Tripathi से बात की, उन्होंने बताया कि इस संबंध में गोमती नगर थाने में मुकदमा पंजीकृत कर दिया गया है और दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ अतिक्रमण को लेकर लखनऊ और तमाम इलाकों में एक सवाल भी पैदा होता रहा है। तो इस सवाल पर भी उन्होंने जवाब दिया कि कहीं ना कहीं अतिक्रमण की समस्या को जल्द निजात दिलाया जाएगा और लखनऊ को एक सुसज्जित व्यवस्था और माहौल दी जाएगी। कैमरामैन शुभम के साथ सागर थापा, prime TV lucknow.
Mau में चार साल की सेना भर्ती को लेकर छात्रों ने जोरदार प्रदर्शन किया और कई जगहों पर तोड़फोड़ भी की है। साथ ही इस योजना को रद्द करने की मांग की है। फिलहाल भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दी गई है।
आज जुमे का दिन था। शहर में लेके शहर में काफ़ी आशंकाएं व्यक्त की जा रही थी। jumme ki namaz और पूरी व्यवस्था हमारी शांतिपूर्ण रही। jumme ki namaz शांति से ख़त्म हुई और आज बच्चों ने जो ये अग्निपथ क्या करके जो बनाया जा रहा है, इसके विरोध में डेढ़ दो सौ बच्चे स्टेडियम में आए हुए थे। इनको समझा दिया गया, इनके ज्ञापन ले लिए गए और जो बच्चे जाना चाहते थे उनको सुरक्षित रूप से निकाल दिया गया। पूरी व्यवस्था।
मैनपुरी जनपद के बेबर क्षेत्र में शांतिपूर्ण तरीके से जुम्मे की नमाज अता की गई। कहीं से भी कोई अप्रिय घटना नहीं घटी है। सी ओ की निगरानी में भारी पुलिस बल मौके पर मौजूद रहा।
जुमे के नमाज के परिप्रेक्ष्य में जनपद में सेक्टर स्कीम लागू किया गया है। इसमें सात सेक्टरों में विभाजित किया गया है जनपद को और वो जितने भी मिश्रित आबादी के एरिया हैं उसमें फोर्स लगाया गया है और पर्याप्त संख्या में पी एस सी के जवान और साथ ही अन्य फोर्स भी लगा हुआ है। सादे कपड़ों में भी ड्यूटियां लगी हुई हैं, जिससे कि शांतिपूर्ण तरीके से सभी कार्यक्रम संपन्न हो। अग्निपथ के संबंध में भी हम संबंधित से संपर्क में हैं और स्थिति बिल्कुल सामान्य है और सब कुछ रोजमर्रा की तरह से संपादित हो रहा है।
स्थिति बहुत सामान्य है और शांतिपूर्वक है और इसीलिए पुलिस फुट पेट्रोलिंग कर रही है कि कोई भी उपद्रवी जो है कोई उपद्रव न करने पाए और सब कुछ शांति से निपट जाए।
जी। अच्छा सर, ये marching sir?
Marching foot patrolling हो रही है, हमारी फोर्स है और प्रशासनिक अधिकारी हैं साथ में, सब फुट पेट्रोलिंग कर रहे हैं, जिससे जनता में जनता में विश्वास।
जी जी जी, thank.
jumme ki namaz को लेकर पहले से ही पुलिस कमिश्नर और डी एम कौशल राज शर्मा ने सभी धर्म गुरुओं को संवाद किया। बैठकों में संवाद के आपसी भाईचारे के साथ अफवाहों को दरकिनार करते हुए जुम्मे की नमाज अदा करने की बात कही गई, जिसके बाद वाराणसी मुस्लिम समुदाय ने माना कि शांतिपूर्ण तरीके से नमाज अदा की। जुम्मे की नमाज के बाद ज्ञानवापी परिसर के बाहर कौमी एकता के साथ साथ भारत का तिरंगा भी दिखाया गया।
पिछले जो जुमे को कुछ असामाजिक तत्वों ने हमारे जो बच्चे नौजवान थे, कम उम्र के थे, उनके हाथों में पत्थर देकर जो देश का और प्रदेश का माहौल खराब करने की कोशिश की और देश की छवि को जो विदेशों के अंदर दिखाया गया, इसके लिए हम आज यहाँ पर जुमे का दिन नमाज पढ़ा है। अपने बच्चों के हाथ में तिरंगा देंगे और बताएंगे कि देश को आज़ाद करने के लिए हम सभी लोगों ने मिलकर, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई मिलकर इस देश को आज़ाद किया गया है। आज पचहत्तर साल हो गए हैं, तो इस देश की छवि को गिरने नहीं दीजिए, हाथों में तिरंगा लीजिए, नमाज पढ़िए, अपने घरों की ओर जाए।
औरैया में शांतिपूर्ण तरीके से जुम्मे की नमाज अता की गई। दरअसल बीते शुक्रवार को नमाज के बाद कई जगहों से उग्र प्रदर्शन की खबरें सामने आई थी। उसी को देखते हुए पुलिस ने इस बार पहले से ही तैयारी कर ली, साथ ही भारी फोर्स की तैनाती कर दी गई है। बहराइच में जुम्मे पर अदा होने वाली नमाज पर जिला प्रशासन के साथ साथ पुलिस प्रशासन मौजूद रहा। इस बीच डी एम डॉक्टर दिनेश की नज़र बुजुर्ग महिला पर पड़ी। उन्होंने महिला से सरकारी योजनाओं के लाभ के बारे में पूछा, जिसके बाद बुजुर्ग को अम्मा कहकर फल खरीदकर भी दिया।
वाराणसी में अग्निपथ योजना में जमकर विरोध हुआ और युवाओं ने एक साथ कई बसों पर पथराव कर दिया। बताया जा रहा है कि वाराणसी के कैंट क्षेत्र को केंद्र बनाकर युवा रोडवेज बस स्टैंड पर खड़ी बसों में जमकर तोड़फोड़ की। आती जाती गाड़ियों व स्थानीय दुकानदारों की भी दुकानों को क्षति पहुंचाई गई। फिलहाल डी एम कौशल राज शर्मा ने स्थिति को नियंत्रण में कर लिया है और लगभग दस से पंद्रह लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है।
लोग अफवाह तरह तरह की फैला रहे थे कि जुमे की नमाज में कोई समस्या आएगी। मैं अपने सभी जितने भी हमारे सम्मानित नागरिक हैं मैं उनको धन्यवाद दूंगा और जितने भी हमारे चेयरमैन लोग हैं, ई ओज हैं, सभी अधिकारीगण हैं, मस्जिदों के इमाम हैं, काजी साहिबान हैं, सबको मैं धन्यवाद देता हूं।
ये सारी घटनाएं जो नौ से लेकर साढ़े दस बजे के बीच में हुई, साढ़े दस पौने ग्यारह बजे से पूरे हालात सामान्य हैं पूरे ज़िले के और पूरे शहर के। उसके बाद कहीं कोई घटना नहीं हुई है। ये एक सवा घंटे का जो स्पेल था केवल उसमें ये चीज़ें हुई थी। अब सारी चीज़ें शांतिपूर्वक हैं। अब नमाज का भी समय हो गया है, अधिकतर लोग नमाज ड्यूटी में लगे हैं कि वो एक सेंसिटिविटी जो फ्राइडे की थी उसकी वजह से कोई घटना ना हो। कुल मिला के काफ़ी शांति बनाने के लिए सारे लोग मेहनत कर रहे हैं और मैं विश्वास दिलाना चाहूँगा।
बहराइच में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के वितरण व्यवस्था पारदर्शी और सरल बनाए जाने के उद्देश्य से डी एम डॉक्टर दिनेश चंद्र और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक केशव कुमार चौधरी ने संयुक्त रूप से झंडी दिखाकर ब्लैक कैसरगंज की गाड़ियों को रवाना कर शासन की महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी योजनाओं सिंगल स्टेट परिवहन व्यवस्था का शुभारंभ किया। बुलंदशहर के कार्यालय में सभागार में कार्यशाला का आयोजन किया गया। जनपद में नवनिर्माण mother new born care unit M N C U की संचालन के लिए छत्तीस स्टाफ नर्सों के लिए चार दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया और एम एन सी यू संचालन के लिए छाछठ स्टाफ नर्सों को प्रशिक्षण दिया गया। साथ ही प्रशिक्षण प्राप्त एन एम को सी एम ओ बी के सिंह की प्रमाण पत्र वितरण किया गया।
Mother and newborn care units हमारी हर डिलीवरी पॉइंट्स पर P H C C S C को बनाई जा रही है। उसमें माँ और बच्चे की कैसे देखभाल करी जाए, जो कि कम वजन के बच्चे जो न्यूबॉर्न होते हैं, उस संबंध में जो वहाँ की स्टाफ नर्सेज हैं उनको ये ट्रेनिंग दी गई है, जिससे कि ये बच्चे की माँ की सही तरीके से देखभाल कर सकें और उनको सिखा सकें कि घर पर जाने के बाद वो कैसे।
मैनपुरी पुलिस ने सराहनीय कार्य किया है और एक नाबालिग बच्चे को परिवार से मिलाया है। आपको बता दें कि ऑपरेशन मुस्कान के तहत करहल पुलिस के द्वारा बच्चे की भाई के ट्वीट को संज्ञान में लेते हुए आठ घंटे में बच्चे को ढूंढकर परिजनों को सौंप दिया गया।
रात हमारा बच्चा ये <clears throat> गुम हो गया था खेलते खेलते।
क्या नाम है बच्चे का?
वैभव,
उम्र कितनी है?
लगभग नौ साल।
नौ साल। अच्छा, फिर क्या किया था आपने?
और हम ढूंढते रहे, पुलिस को हमने सूचना दी, पुलिस वो तत्काल मौके पर पहुंची।
थाना पुलिस पहुंची थी?
हाँ, थाना पुलिस पहुंची।
तत्काल पहुंची थी?
हाँ, तत्काल पहुंची और जो है हमारी मदद करी और पुलिस ने जो है सहयोग करके बरामद कर लिया और सकुशल बच्चा।
जी। हाँ।
शाहजहांपुर में एक हत्या का मामला सामने आया है, जहां युवक ने एक महिला की हत्या कर दी। साथ ही मामले में युवती भी गंभीर रूप से घायल हो गई है। घायल युवती को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की जांच में जुट चुकी है।
रंजिश मानता था।
हम्म।
कौन? दाऊद नाम था उसका, दाऊद कुरान पढ़ाता था इसको।
आज ये बताइए आज अ, क्या घटना हुई और किस तरीके से गोली मारी गई और कौन?
हम घर पे नहीं थे।
जी जी घटना क्या हुई?
एक बच्चा छोटा था दस साल का,
जी।
और ये माँ बेटी दोनों घर पे थी, तीन लोग थे। ये दोनों नमाज पढ़ रही थी।
जी।
नमाज पढ़ते वक्त वो घर में घुसा, उसने गोली मारी, राड मारी, चाकू मारा, जो जो मारा वो सब आप लोगों के सामने घाव डॉक्टर बताएगा क्या क्या मारा है।
ये अभी तीन सवा तीन बजे के करीब की घटना है। ये माँ बेटी दोनों घर में थी और ये जो आरोपी है, दाऊद नाम है इसका, ये व्यक्ति इनके घर में इनकी बेटी को उर्दू पढ़ाने आता था। किसी बात को लेकर के इन लोगों में विवाद हुआ और उसने माँ और बेटी दोनों पे हमला कर दिया, जिसमें माँ की मृत्यु हो गई है और बेटी घायल है, उसका उपचार चल रहा है।
एन I T Faridabad के दो नंबर स्थित रबड़ गोदाम में भीषण आग लग गई। आग लगने के कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। बता दें, आग इतनी तेजी से फैली कि आग पर काबू पाने के लिए दर्जनों दमकल गाड़ियों को मौके पर पहुंचाना पड़ा, फिर भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका। इस दौरान लाखों का सामान जलकर राख हो गया।
दो नंबर एच ब्लॉक का एरिया है। यहाँ पे एक अनाज गोदाम के पास यहाँ एक फैक्ट्री थी, वहाँ पर अचानक आग लगी और उसी को बुझाने की मशक्कत की जा रही है।
शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है। फायर ब्रिगेड भी आई है, पुलिस मौके पे है। तकरीबन अब तो काबू पा लिया है।
किसी की कंपनी है ये, क्या है ये?
इसमें ये गोदाम बना हुआ था, रबड़ का गोदाम है ये
जी जी। तो क्या है, कोई काम होता था, खाली स्टॉक रखा हुआ था?
ना, स्टॉक था ये, लकड़ी की पेटियां हैं और।
अच्छा।
फिलहाल uttar pradesh की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।